यात्रा छोड अचानक खेत में पहुँचे राहुल गाधी, मशीन चला कर काटा चारा गुरुवार को भारेज जोड़ोई यात्रा शाम करीब 6 बजे पूरी हुई दोसा के नांगल राजा वतान के मीड़ा हाई कोर्ट में यात्रा खत्म हुई नाइट स्टे यहीं पर हुआ, यहीं शे शुक्रुवार को यात्रा फिर से शुरू होगी इस बीच राहुल गाधी लाल सोट के बडॉली गाउ में किसान सोहन लाल बैरवा के घर कुछ देर के लिए चाय पीने रुके उन्होंने बैरवा के घर पर कुट्टी काटने की मशीन चला कर देखी राहुल ने जानवरों के लिए हरा चारा भी काटा दलित किसान परिवार से खेती के बारे में पूछा सरकार की योजनाओं के बारे में जानकारी ली इससे पहले जिस किसान के घर राहुल गादी चाई पीने रुकने वाले थे वहां सीएम अशोक गहलोत, प्रदेश व्रभारी, रंधावा, सहीद बड़े नेता पहले ही पहुँच गए थे बाराजीला प्रमुख उर्मिल जैन और लाल सोट, SDM भी घर की महिलाओं को समझाने के लिए मौजूद थी सोहन लाल बैर्वा के पास धाई भी का जमीन है, उन्हें सरकार से अब तक कोई सरकारी योजना का फायदा नहीं मिला है बैर्वा ने कहा कि दो कमरों का मकान खुद की खर्चे से बनाया है पीमा वास में फॉर्म भरा था लेकिन नंबर नहीं आया, टॉइलेट भी नहीं है, उसका पैसा भी नहीं मिला भारत जोड़ यात्र का गुरुवार को नांगल राजा वतान के मीना हाई कोट में नाइट स्टे था देर शाम मीना हाई कोट के बाहर बीजेपी के राजी सबासांसत किरोडी लाल मीना के समर्थकों ने जम का नारे बाजी की समर्थक कि रोडी लाल मीडा के पक्ष में नारे लगा रही थे कुछ देर नारे बाजी के बाद समर्थक वहां से चले गए फिल हाल आप इस खबर के बारे में क्या सोस्तर समस्ते हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बटाईए